Hello friends, welcome to hello chemistry channel. आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं practising questions of effective nuclear charge. जैसा कि हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि हम आपके लिए प्रैक्टिसिंग क्वेश्चंस लेके आने वाले हैं, तो हम आपके लेके आए हैं। तो ये है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। इस question calculate the effective nuclear charge by one s electron of helium atom. यहाँ पर हमें अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज फाइंड करना है हीलियम एटम के वन एस इलेक्ट्रॉन के लिए। तो सबसे पहले हम यहाँ इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। इस स्ट्रक्चर में टू इलेक्ट्रॉन, जो उसका एस ऑर्बिटल है उसमें टू इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं। ये है one s one and this is one s two. इसका इलेक्ट्रिक कॉन्फ़िगरेशन है वो हम पहले लिखेंगे इधर one s two. This is the atomic number. तो हम सबसे पहले देखेंगे कि अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज को फाइंड करने का फॉर्मूला क्या होता है। ये होता है Z effective is equal to Z minus S. ये है फॉर्मूला, जहाँ पर जेड है हमारा एटॉमिक नंबर एंड एस होते हैं हमारा स्क्रीनिंग कांस्टेंट। यहाँ पर इस केस में हम screening constant for N shell के लिए हम यहाँ पे हमें लेना होगा ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो। इसके लिए ये होता है because यहाँ पे इस शेल में टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, हमें वन एस के लिए फाइंड करना है, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन बचेगा, इसलिए उस इस केस में हम एस की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो लिखेंगे। अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये हो जाएगा, एटॉमिक नंबर है हमारा टू, that means two minus, यहाँ पे हम ब्रैकेट कर देते हैं, यहाँ पर टू इलेक्ट्रॉन है बट हम यहाँ सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे और एक इलेक्ट्रॉन के लिए हमें फाइंड नहीं करना है, सिर्फ एक ही वन एस इलेक्ट्रॉन के लिए ही हमें अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज फाइंड करना है। तो हम इसलिए यहाँ पे वन का मल्टीप्लाई करते हैं ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो से। अब हम यहाँ इसको वैल्यू फाइंड करेंगे, two minus zero point three zero ये हो जाएगा वन पॉइंट सेवन ज़ीरो। ये है हमारी जेड इफेक्टिव की वैल्यू, that is ये निकल गया हमारा अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज और यही है हमारा आंसर। अब हम यहाँ सॉल्व करेंगे सेकंड क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में हमें फाइंड करना है effective nuclear charge felt by two p electron of nitrogen atom. हम two p electron of nitrogen atom के लिए इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज फाइंड करेंगे। ये हमने यहाँ पे ड्रॉ किया है नाइट्रोजन एटम का स्ट्रक्चर। जो फर्स्ट शेल है उसमें टू इलेक्ट्रॉन्स हैं और सेकंड शेल में है उसमें है फाइव इलेक्ट्रॉन्स। इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है नाइट्रोजन का वो रहेगा one s two, two s two, two p three. तो यहाँ पर है जो फॉर्मूला है वो यूज़ होने वाला है Z effective equals to Z minus S. ये हम आपको स्टार्टिंग से बताते आ रहे हैं कि जो जेड है वो है हमारा एटॉमिक नंबर, एस है हमारा स्क्रीनिंग कांस्टेंट। यहाँ पर जो एन शेल है उसकी स्क्रीनिंग कांस्टेंट रहेगी 0.35, जो एन माइनस वन शेल है that means जो सेकेंड यहाँ पर जो एन शेल है उसके लिए रहेगी स्क्रीनिंग कांस्टेंट 0.35 और एन माइनस वन के लिए रहेगी 0.85। तो हम सोल्व करते हैं। यहाँ पे हम एटॉमिक नंबर को लिखेंगे सबसे पहले, that means 7 minus करते हैं। जो फर्स्ट शेल है, फर्स्ट यहाँ पे हम लिख देते हैं ये है हमारा N and this is N minus one. यहाँ पर एन माइनस वन में टू इलेक्ट्रॉन्स है, that means two into zero point eight five plus, और जो सेकंड शेल है इसमें यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं 5, और हमें यहाँ एक इलेक्ट्रॉन्स की फाइंड करनी है टू पी इलेक्ट्रॉन के लिए, तो यहाँ पे बचेंगे 4 इलेक्ट्रॉन, मतलब यहाँ पे हम एक इलेक्ट्रॉन के लिए फाइंड करेंगे, that means 4 electron बच रहे हैं, तो 4 इंटू 0.35। अब आगे इसको सॉल्व कर रहे हैं, minus one point seven zero plus four zero, three point nine zero, ये है हमारा जेड इफेक्टिव की वैल्यू, और इस क्वेश्चन का आंसर है यही। अब यहाँ पर हम देखते हैं थर्ड क्वेश्चन को। Calculate the effective nuclear charge of last electron of oxygen atom. हमें यहाँ पर ऑक्सीजन के लास्ट एटम के लिए इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज फाइंड करना है। ये है हमारा ऑक्सीजन एटम, ऑक्सीजन एटम। अब हम यहाँ इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं। सबसे पहले ये हो जाएगा eight one s two, two s two, two p four, और जो फॉर्मूला यूज़ होना है वो होता है Z effective equals to Z minus S, एटॉमिक नंबर यहाँ है एट माइनस ये है हमारा N my N and this is N minus one. जो एन है, एन के लिए वैल्यू रहेगी zero point three five, N minus one के लिए वैल्यू रहेगी ज़ीरो पॉइंट एट फाइव। हम सॉल्व करेंगे, जो एन माइनस वन शेल है उसमें टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, that means zero point three five, oh no, zero point eight five plus यहाँ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है सिक्स, तो यहाँ पर हमें लास्ट इलेक्ट्रॉन के लिए फाइंड करना है। That means हम यहाँ फाइव इलेक्ट्रॉन से मल्टीप्लाई करेंगे, five into zero point three five plus one point seven zero plus यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ये जाएगा one point seven five means eight minus ये हो जाएगा थ्री पॉइंट फोर फाइव। अगर हम इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो उसकी वैल्यू हो जाएगी फोर पॉइंट फाइव फाइव। यह है हमारा Z effective and this is the answer. ये यहाँ पर हमने जो क्वेश्चन है वो ये है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज फाइंड करना है for S electron in potassium atom के लिए। तो सबसे पहले हम यहाँ इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, वो होता है one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one. अब हम यहाँ देखते हैं, हमें सिर्फ फोर एस इलेक्ट्रॉन के लिए फाइंड करना है, मतलब इसके लिए यहाँ पर जो फोर एस वन है ये है हमारा N, this is N minus one, और फिर ये हो जाएगा हमारा एन माइनस टू और ये है एन माइनस थ्री। ये है, हमें पता है कि स्क्रीनिंग कांस्टेंट एन के लिए रहेगा zero point three five, N minus one के लिए रहेगा ज़ीरो पॉइंट एट फाइव और एन माइनस टू या फिर एन माइनस थ्री के लिए रहेगा वन। तो अब हम इसको सॉल्व करेंगे। जेड माइनस एस ये फॉर्मूला है और जो उसका एटॉमिक नंबर है वो है नाइनटीन माइनस, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, हमें उस इसी के लिए फाइंड करना है, तो यहाँ पर हमारे पास कुछ नहीं बचेगा, तो हम इसको तो हम नेगलेक्ट कर देते हैं, डेट मीन्स ये हो जाएगा जीरो। अब हम इसके लिए करेंगे N minus three N minus two, that means यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ten, that means ten into one प्लस और यहाँ पर इस शेल में है एट इंटू करेंगे हम एन माइनस वन के अकॉर्डिंग ज़ीरो पॉइंट एट फाइव। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, नाइनटीन माइनस ये हो जाएगा टेन, इसको मल्टीप्लाई करने के बाद ये हो जाएगा यहाँ पर सिक्स पॉइंट एट जीरो और फिर nineteen minus sixteen point eight zero और सॉल्व करने के बाद हमारे पास बचेगा टू पॉइंट टू ज़ीरो। यही है हमारा Z effective for for potassium atom for s electron के लिए ये है हमारा आंसर। गाइस फिलहाल के लिए इतना ही। हमने आपको क्वेश्चंस बताए हैं जिससे आपको ये टॉपिक्स बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब हम आपको मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ। जब तक के लिए ये क्वेश्चंस को अच्छे से करना और ऐसे ही और क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करते रहना। Thank you guys and keep watching.